ये जो कनफुकवा पार्टी भारतीय जनता पार्टी है, इस पार्टी से सावधान और सतर्क रही। देखिए, Chirag Paswan जी की कोई बिहार में पकड़ हैसियत नहीं है।
PFI सही है या गलत?
PFI का मामला है, वह राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा हुआ मामला है।
चौबीस में भंजाना चाहती है क्या बीजेपी?
सेंट्रल एजेंसियां हैं, कार्रवाई की रहती तो यह स्थिति आज देश में नहीं होता।
नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मैं रविकांत। हमारे साथ हैं अभी प्रवक्ता JDU के मंजीत सिंह। मैं अभी कल कल इन लोगों का जागरूकता सतर्कता मार्च निकला है, किस लिए? क्या बीजेपी से धार्मिक उन्माद का खतरा है?
निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी केवल बिहार में ही नहीं बल्कि देश के स्तर पर सांप्रदायिक तनाव, धार्मिक उन्माद फैलाने की कोशिश कर रही है और बिहार में खासकर प्रेम भाईचारा को समाप्त करने की कोशिश कर रही है। जिस तरह से लगातार बिहार के माहौल को बिगाड़ने की भारतीय जनता पार्टी कोशिश कर रही है, उसको लेकर जनता दल यूनाइटेड के सम्मान नेता आदरणीय नीतीश कुमार जी एवं जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री ललन सिंह जी ने यह फैसला किया कि हम बिहार के तेरह करोड़ आबादी को हम जागरूक करेंगे, उनको हम सावधान सतर्क करेंगे कि जब से जनता दल यूनाइटेड भारतीय जनता पार्टी से अलग हुआ तो बिहार में एक षड्यंत्र हो सकता है, बिहार में एक साजिश हो सकती है, धार्मिक उन्माद फैलाने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी द्वारा की जा सकती है, अशांति का वातावरण बिहार में कैसे पैदा हो, इसकी कोशिश भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
कौन कौन नेता कर सकते हैं ऐसा?
इसलिए हम लोगों ने लोगों को तेरह करोड़ आबादी बिहार को जागरूक किया है और केवल पटना के सड़कों पर ही नहीं बल्कि हर जिले के हर प्रखंड से लेकर और जिला मुख्यालय के स्तर पर जनता दल यूनाइटेड की कार्यकर्ता सिपाही सड़कों पर जनता दल यूनाइटेड का झंडा लेकर बिहार की आम आवाम को सावधान सतर्क किया है कि ये जो कनफुकवा पार्टी भारतीय जनता पार्टी है, इस पार्टी से सावधान और सतर्क रही है।
अच्छा, अभी ये तो और कौन-कौन नेता इसमें हैं आपके नज़र में कि अभी तो PFI पर फिलहाल पाँच साल के लिए बैन और और भी प्रक्रियाएं उस पर चल रही है। इसी बीच लालू प्रसाद ने बीजेपी की पेरेंट्स पार्टी rss को कह दिया है कि इस पर भी बैन लगे।
देखिए, जहाँ तक PFI का मामला है, वह राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा हुआ मामला है। मेरा मानना है कि राष्ट्रीय सुरक्षा से खिलवाड़ नहीं होनी चाहिए और इस पर राजनीति भी नहीं होनी चाहिए।
लालू जी राजनीति कर रहे हैं।
लालू जी नहीं, भारतीय जनता पार्टी राजनीति कर रही है और भारतीय जनता पार्टी राजनीति इस माने में कर रही है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार और सत्ता है 2014 से और ये 2022 हो गए, आखिर ये संगठन के लोगों पर पहले प्रतिबंध क्यों नहीं लगाए गए?
अब कर्नाटक में आप देख लीजिए 2020 में केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, 2020 में कर्नाटक में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। यही PFI के लोग ने जो वहाँ पर आतंकी हमले हुए, इसके साजिश में लोग थे, तो अब उन पर उस समय 2020 में कार्रवाई सेंट्रल एजेंसी ने क्यों की, नहीं की? और केंद्र सरकार ने उस पर कार्रवाई ससमय नहीं किया, जिसका कारण है आज देश में हर जगहों पर इसके खिलाफ अभियान चल रहा है। 2020 में कर्नाटक में PFI पर अगर नियंत्रण हुआ रहता, इनके जो सेंट्रल एजेंसियां हैं कार्रवाई की रहती, तो यह स्थिति आज देश में नहीं होता। दूसरी महत्वपूर्ण बात है, 2020 की घटना को 2022 तक इन लोगों ने विस्तारित कर्नाटक में किया।
चौबीस में भंजाना चाहती है क्या बीजेपी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को राष्ट्रीय सुरक्षा से कोई लेना देना नहीं है, इसकी तुष्टिकरण, इस पर राजनीति।
PFI सही है या गलत है?
देखिए, राष्ट्रीय सुरक्षा का जहां तक सवाल है, उसको हम सही कैसे कह सकते हैं? अगर केंद्र सरकार को या सेंट्रल एजेंसी को उसके साबूत आए हों पुख्ता तौर पर, तो वो कार्रवाई करे। राष्ट्रीय सुरक्षा का जहां तक सवाल है, वहां पर हम लोग उस पर
PFI के साथ नहीं है वहाँ पर उस
हम लोग राष्ट्रीय सुरक्षा के सवाल पर हम लोग किसी के साथ हम लोग नहीं हो सकते हैं।
अच्छा, एक सवाल है, नीतीश जी लालू जी दोनों दिल्ली गए हैं सोनिया जी से मिलने, सोनिया जी मिले और भी तमाम बातें हैं, प्रधानमंत्री को लेकर काफ़ी ज़ोर शोर से चल रही। बिहार में चालीस सीटों पर तो लल पहले ही कहीं चुके हैं कि यहाँ पे हम रोक लेंगे, तो चालीस सीटों में कई बार चल रही है कि इसको लेकर क्या सोचते
देखिए, नीतीश कुमार जी कोई प्रधानमंत्री के दावेदार नहीं है, लेकिन नीतीश कुमार में प्रधानमंत्री बनने की सारी योग्यता है, उनमें क्षमता है। सत्रह वर्षों तक वह बिहार की सेवा उन्होंने किया है और उनके अंदर योग्यता क्षमता आदरणीय नीतीश कुमार जी में है।
हैं? बिहार में सभी पार्टियों को एक कर लेंगे, ये कहा जा रहा है कि जी।
निश्चित रूप से आदरणीय नीतीश कुमार जी ने इसकी शुरुआत कर दी है कि देश के स्तर पर जितने भी विपक्षी दल हैं, उन विपक्षी दल को एकजुट करना हमारी हमारा पहला लक्ष्य है। और इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने कई राज्य के मुख्यमंत्री से उन्होंने मुलाकात भी की, कई विपक्षी दल के नेताओं से उन्होंने मुलाकात की है और जिसके सार्थक शुभ संकेत भी आए हैं।
अच्छा, एक जैसे Chirag Paswan काफ़ी हमलावर रहते हैं नीतीश कुमार पर पिछले डेढ़ साल से, और उनके चाचा कह सकते हैं कि मतलब कि काफ़ी सॉफ्ट मतलब रहते हैं कि नीतीश कुमार के तारीफ करते हुए उनके सांसद नज़र आते हैं, तो क्या वो कुछ समय में चौबीस में उधर ही समीकरण बना?
देखिए, Chirag Paswan जी की कोई बिहार में किसी तरह की पकड़ हैसियत नहीं है और उनका 2020 में वो चुनाव लड़े, क्या स्थिति हुई Chirag Paswan का।
भी डर रहे हैं, ललन सिंह बोल रहे हैं चिराग मॉडल का हिस्सा थे यार।
नहीं, चिराग मॉडल का इस्तेमाल तो भारतीय जनता पार्टी ने किया। संयंत्र षड्यंत्र जो कह लीजिए, साजिश रची गई जनता दल यू को कमजोर करने का, और किस तरह से नीतीश कुमार के कद को छोटा किया गया, यह पूरे बिहार और देश के लोग अब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने एलाइज पार्टनर जनता दल यू के साथ किस तरह से विश्वासघात किया और विश्वासघात किया जिसके कारण हम लोग चौवालीस सीट पर सिमटे। भारतीय जनता पार्टी ने ljp को अलग करके अपने सारे बागी उम्मीदवारों को ljp का उम्मीदवार बनाया।
अच्छा, ये नहीं, मेन होता है कि Pashupati Paras के जो पांच सांसद थे वो नीतीश कुमार के संपर्क में थे। अभी तीन सांसद तो कहे जा रहे हैं कि संपर्क में नीतीश जी के हैं ही और JDU उसको अपने में मिला ले।
देखिए, ये तो काल्पनिक आपके प्रश्न है, लेकिन नीतीश कुमार जी बिहार के सम्मान अनुभवी नेता हैं।
मित्रता
उनके उनके विचारधारा में आ, सब लोग विश्वास करने वाले लोग हैं और भविष्य में क्या होगा ये अभिन्न बताना जल्दीबाजी होगा।
दोस्ती इसलिए क्योंकि उनके सांसद तारीफ कर रहे हैं नीतीश जी का, इसलिए थोड़ा सा
तो नीतीश जी बिहार में उन्होंने काम किया है, बिहार का विकास किया है।
इस, इस इसलिए भी कर रहे हैं कि शायद उन उनको आवास उवास मतलब कि Pashupati Paras जी के पार्टी को दिए और चिराग को नहीं दिए, इसलिए भी हो सकता है तारीफ।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। नीतीश कुमार जी ने जो बिहार में विकास किया है, काम किया है, बिहार की प्रगति जो नीतीश कुमार जी ने किया है, नीतीश कुमार जी के विचारधारा से सब लोग बहुत प्रसन्न रहते हैं इस कारण। और नीतीश जी, दल पार्टी कोई हो, अगर वो अपनी विकास में रुचि रखने वाले लोग हैं, नीतीश जी उस मार्ग पर चलते हैं, सबका काम करते हैं, बिहार का विकास करते हैं, उस कारण सब लोगों का नीतीश कुमार जी से संबंध अच्छे रहते हैं।
नीतीश कुमार लगातार दौरा कर रहे हैं अलग अलग स्टेटों में, उसको लेकर भी सवाल था, वो जो दौरा कर रहे हैं उसका कुछ प्रभाव दिख रहा है?
निश्चित रूप से नीतीश कुमार जी ने जो प्रयास प्रारंभ किया है,
सोनिया गांधी वाला बात कुछ समझ में नहीं आ रहा है, निकल के नहीं आ रहा है, आप लोगों को कुछ पता हो?
सोनिया गांधी जी से नीतीश कुमार जी, लालू प्रसाद यादव जी संयुक्त रूप से मिले, बात किए, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुआ, लालू जी का हुआ, आदरणीय नीतीश कुमार जी का भी हुआ, और ये बात आ गई कि जो अभिन्न राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव है कांग्रेस पार्टी का, उसके बाद इस पर विस्तृत चर्चा होगी। कुछ देर, कुछ दिन इंतजार कर ले सत्ता पक्ष के लोग, जो लग रहा है जिनको विपक्ष एकता पर सवाल खड़ा रहे हैं, खड़ा कर रहे हैं, उनको आने वाले दिनों में विपक्षी एकता का मतलब समझ में आ जाएगा।
चलिए, बात कर रहे थे हम अभी JDU के प्रवक्ता मंजीत सिंह जी से। अभी के लिए इतना ही कहेंगे। मेरा नाम हुआ रविकांत। तमाम सियासत से जुड़ी हुई खबरें मैं लाता रहूँगा। धन्यवाद।